अखिल भारतिय विद्याती परश्ट की बिलास्पूर इकाई ने शिक्षा क्षेतर में ब्यापत समस्याओं को लेकर धरना परदर्शन किया। इस धरने को संबोधित करते हुए प्रांत मंत्री राहुल राणा ने कहा कि शिक्षा क्षेतर में अनेकों समस्याई ब्याप्त हैं लेकिन इनके निराकरण के लिए बिशप विद्याले प्रशासन और सरकार गंभीर नहीं है। यही कारण है कि विद्यारती परिशद आज पर क्षेतर में अनेकों समस्याई ब्याप्त हैं लेकिन इनके निराकरण के लिए बिशप विद्याले प्रशासन और सरकार गंभीर नहीं है। यही कारण है कि विद्यारती परिशद आज परदेशवर की इकाईयों में धरने प्रदर्शिन कर रही है। उन्होंने कहा कि विद अंदोलन करेगी। अखिल भारतिय बिद्यारती परशिद की बिलासपुर इकाईयों ने कहा कि अखिल भारतिय बिद्यारती परशिद परशासन और सरकार से मांग करती है कि जल्द से जल्द मांगे पूरी की जाये नहीं तो उग्र अंदोलन किया जाएगा। अखिल भारत इसी सतर से शुरू की जाएं परदेश के महाबिद्याले में रिक्त शिक्षकों और गैर शिक्षकों के पद चल्द भरे जाएं परदेश में निजी मेडिकल कॉलेज में अतधिक फीस पृत्ती एबम व्यपारी करण पर रोक लगाई जाएं केंद्रिय बिशेप विद्याले के स्थाई परिसर के निर्मान कारे को शिक्र शुरू किया जाएं असंसी व आउट्सोर्स के मादिम से भरतियां युबाओं के साथ धोका है इन पर रोक लगा कर नियमित भरतियां की जाएं परदेश के संस्कृत महाबिद्याले में दे निय स्थिती में सुधार लाय जाए और परदेश में संस्कृत विशेप विद्याले के स्थापना की जाए निजी शिक्षन संसान नियामक आयोग और निजी विशेप विद्याले में ब्रस्टचार एबंब्यापारी करण पर रोक लगाई जाए तथा परदेश के महाविद्याले में मूल भूत सुभिधाओं को सुद्रिड किया जाए उन्हें जल्द से जल्द भरा जाए ताकि बच्चों की शिक्षा में उसे कोई विविगन ना पड़े तथा विशव विद्याले का जो केमपस अभी तक पूरण रूप से त्यार नहीं हो बाया है उस केमपस को त्यार करके वहाँ पे क्लासिज लगवाई जाए कारिकम में एक बर फिवक तो चले चोड़ से बेका ब्रेक के बाद जारी रहेंगी परदेश की कतिवितियां